केक बहुत ही सिंपल एंड एजी रेसिपी है कस्टड केक बनाने के लिए फर्स हमें कस्टड बनाना होगा कस्टड बनाने के लिए पहले में लोंगी एक कप मिल्क उसमें मैं 3 डेबल स्पून कस्टड पाउडर एड करूंगे मैंने वनीला फ्रीवड कस्टड प्लाव पाउडर लिया है आप जो अवीलिबल है आपके पास या मार्केट में वो ली सकते हैं हमें इसे अच्छे से मिक्स करना है ताकि उसमें कोई लंस ना रहे अब मैं बेकिंग ट्रे को वेजेटेबल ओयल से ग्रीस करूंगी इस भी ट्रेट आपके पास बतर पेपर नहीं हैं तो आप बेकिंग टिन को मैदे से डास्ट कर देना इवन ग्रीक्टी केट बीटाहिए अब हमारी कस्टड में बॉइल अना शिरी हुआ है अब इस इस परफेक्ट इंसिस्टेंसी जब इस कंसिस्टेंसी में कस्टड फर्क चाहे तब आप फ्लेम ओफ कर देना और इसी कूल होने के लिए रख देना अब हम अमारे केक का ड्राइ इंग्रीडियन प्रिपेर करने जा रहे हैं ड्राइ इंग्रीडियन के लिए मैं एक स्टेनर होंगी उसमें मैं अराउंड वन कप मैदा यानि औल परपेस फ्लावर लालोंगी उसमें मैं अराउंड वन टी स्पून बेकिंग पावडर and a pinch of baking soda add and i have to strain it and don't skip this step this is a very important step for my wet ingredients i will require 3 eggs 1⁄2 cup oil 1⁄2 cup sugar and vanilla essence as i don't have electric whisker I will prepare my wet ingredients in a mixer blender add each ingredient at a time and blend it for around 30 to 40 seconds यह बहुत ही amazing technique है अगर आपके पास electric whisker नहीं है same outcome निकलता है I have tried it many times and it works out good meanwhile मैं प्रेहित करूंगी अवन at 180 degree Celsius for 10 minutes now I will add this wet ingredient which I have made in mixer blender to the flour mixture हमें इसे अच्छे से विस्क करना है कि अच्छे करना है कि इसमें कोई लंपना है this mixture in one direction और जब यह अच्छे से मिक्स हो जाए इसने में आड़ करूंगी कस्टर्ड जो मैंने थंडे होने के लिए रख लिया था हमें इसे अच्छे से मिक्स करना है जब यह अच्छे से मिक्स हो जाए इसे में अब विकी पिल में डालूंगी हमें इसे अब five to six times ऐसे ट्रैप करना है अगर कोई air bubble हो तो वो निकल जाएगा मैं अब केक को अवन में बेक करूंगी अगर आपके पास अवन महीं है तो आप इसे प्रेशर पूपल में भी खूप कर सकते हैं आप मिडियम फ्लेम फ्लेम फर बाउट 40 तो 45 मिनिट्स नाव इस ऑल्मोस्ट 25 मिनिट्स और में रहे हो गया है मैंने उसे नाइफ से चेक किया था था और चेम आउट क्लीट्स तो मैं अब केक को अवन से बाहर निकालेंगी और उसे कूल होने के लिए रख दोंगी जब केक कुल हो गया था तब मैंने उसे दी मोल किया था और फोगॉड टो रिकोर इस इस पाउट इस पानजी और चेशे बेक हुआ है और बहुत ही तेस्टी बना था तो प्रहुत है और बतो इस नेडि़ा , और बतो आपर अचेँ है और आपके लिए खर इस पानजी पी तू बैस झी प्सक्राइप है और से इस प्रिए और बेस्टील परणीं इस प्रत्वार निए प्सक्राइब का तरि एस चैनल लिए और आब बाल इस तर शबने का और झाल झाल